दोस्तों, बात करते हैं इस न्यूज़ के बारे में जिसमें लोग कह रहे हैं कि शायद Michael Chandler versus Tony Ferguson fight है वो बुक हो चुकी है फॉर UFC 274। uh, मैंने शायद वर्ड इसलिए कहा क्योंकि जब तक मैंने वीडियो बना रहा हूँ उस टाइम तक UFC की किसी वेबसाइट पे या किसी सोशल मीडिया अकाउंट पे अब तक ये न्यूज़ नहीं आई है, बट थर्ड पार्टी वेबसाइट्स पे ये न्यूज़ आ रही है कि चैंडलर वर्सेस फर्गसन फाइट है ये ऐड हो चुकी है ऑन UFC 274। उसी कार्ड पे जहाँ पे फाइट करने वाले हैं चार्ल्स ओलिवेरा, अपनी बेल्ट डिफेंड करने वाले हैं दूसरी बार, और इस बार अगेंस्ट जस्टिन गेची। Um, इसमें कोई डाउट नहीं है कि चैंडलर और टोनी खुलेआम सोशल मीडिया पे you know बातचीत कर रहे थे और चैंडलर ने कहा था कि he wants to fight Tony Ferguson, और जब से ये न्यूज़ आई है टोनी ने खुद एक किया है ट्वीट अपनी ही लैंग्वेज में, जिसे वो ट्वीट करते हैं C S O champ sheets and then पाँच छः इमोजीज, बट लगा ऐसा कि वो कह रहे हैं कि हाँ 274 UFC कार्ड पे वो फाइट करने वाले हैं, सो उसके लिए आप टिकट परचेज़ कीजिए। लगा मुझे ऐसा कि हाँ वो भी यही कह रहे हैं कि ये फाइट है, ये ऐड हो चुकी है, बट येस ऑफिशियली अब तक UFC ने ये बात कंफर्म नहीं की है। um, अगर ऐसा अगर सही है, मान लेते ये बात सही है और I feel कि ये न्यूज़ सच है जो कि लोग कह रहे हैं, this is the best fight possible for both fighters. Chandler हार चुके हैं अगेंस्ट गेची, अगेंस्ट ओलिवेरा, और I feel कि इस टाइम पे it's a good fight, it's a fun fight. Tony Ferguson इस टाइम पे भी फैन फेवरेट हैं। हाँ, उनके पास 3 लॉसेज हैं, but still Tony is Tony Ferguson, और टोनी जैसा कैरेक्टर फाइट करेगा अगेंस्ट MICHAEL CHANDLER, जो कि अपने आप में एक नया और इम्प्रूव्ड जस्टिन गेची हैं। अब तो उनकी ऐसी एक भी फाइट नहीं गई जहाँ पे लगा कि यार ये फाइटिंग, ये फाइटर तो बोरिंग है या पॉइंट्स के लिए खेल रहा है। हर फाइट में वो जाते हैं फॉर द किल, और इसलिए लोग पसंद करते हैं MICHAEL CHANDLER को। और अगर ये फाइट बुक होती है, और I think अगर सही हो चुकी है, मैं बात रिपीट कर रहा हूँ सेम बात, this fight could be a banger. Chandler पहले राउंड में आगे बढ़ते हैं, he goes for the kill. वो आगे बढ़ते हैं, वो करते हैं कि पूरी ताकत से अपने अपने पंजे गड़ा के बिल्कुल ज़मीन पे वो पंच फेंकते हैं फुल पावर के साथ। But just like Justin Gaethje, Tony Ferguson नहीं होते नॉकआउट। बहुत मुश्किल है उनको नॉकआउट करना। <laughs> सो, क्या फिर से लास्ट फाइट की तरह वो थक जाएंगे राउंड 2 तक चैंडलर, और फिर TONY FERGUSON अपने एल्बो शेल्बो मार के फाइट को आगे बढ़ाएंगे। टोनी के लिए फ्रैंकली एज ए फ़ैन ये बहुत बड़ी फाइट है, ये बहुत बड़ी फाइट है फ्रैंकली, क्योंकि 3 लगातार लॉस होना और यहाँ पे ये चौथी फाइट है उनके पास। एज ए फ़ैन मेरा मन था कि वो एक थोड़ी सी हल्की फाइट लेते, नो ऑफेंस टू टोनी, लेकिन इस टाइम पे फाइट करना अगेंस्ट MICHAEL CHANDLER शायद उनके लिए बेस्ट मूव नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा कि वो ये फाइट डेफिनेटली हार जाएंगे, बट एज ए फ़ैन अगर वो कोई और एक हल्की फाइट लेते तो शायद वो उनके लिए बेटर रहता।
But Tony is Tony, और CHANDLER को एक बहुत ही अच्छा पार्टनर मिल गया है एक बहुत ही अच्छी फाइट के लिए। आई मीन CHANDLER जिस तरीके से उनका करियर आगे बढ़ रहा है, हाँ उनके पास बेल्ट नहीं है, हाँ शायद उनकी जो नेक्स्ट फाइट है वो भी बेल्ट के लिए नहीं होगी, बट उनकी फाइट्स दोस्तों, चाहे वो हो अगेंस्ट ओलिवेरा, चाहे अगेंस्ट गेची, चाहे against Dan Hooker, all fights are entertaining. ये बंदा फाइट करता है सिर्फ और सिर्फ एंटरटेन करने के लिए। आ, जैसे गेची फाइट करते थे पहले TONY FERGUSON फाइट से पहले सिर्फ और सिर्फ फैंस के लिए, वैसे ही आजकल वो फाइट करते हैं सिर्फ और सिर्फ फैंस के लिए, किसी बेल्ट के लिए नहीं। उनके पास चांस था बेल्ट जीतने का, बट यू नो कुछ उन्होंने मिस्टेक्स की, हम जानते हैं उन्होंने मिस्टेक्स की, वो खुद मानते हैं उन्होंने मिस्टेक्स की, बट ये उनका नेचर है। और जब वो देखते हैं कि अडेसानिया या फिर मान लीजिए विटेकर फाइट कर रहे हैं और अडेसानिया के पास मौका था कि वो फाइट फिनिश करें, बट वो रिस्क उन्होंने नहीं लिया, वो कमेंट करते हैं कि यार आप चैम्प हो, आप आगे बढ़ो, फाइट फिनिश करो, क्योंकि अगर वो उस टाइप से, उस टाइप से फाइट करते हैं दोस्तों। Anyway this is a good great fight. Fans के अगर देखें एंगल से कि बहुत ही अच्छी फाइट है, टोनी के एंगल से देखें उनके लिए शायद ये मस्ट विन फाइट होगी। Frankly I am not sure कि क्या इस फाइट के हारने के बाद क्या UFC उन्हें निकाल देगी, आई होप नॉट, और शायद ऐसा होगा भी नहीं। बट CHANDLER के लिए एक बहुत ही ज़रूरी फाइट है यहाँ पे जीतना, and then you know we can see. उनके पास लास्ट फाइट में दो लॉसेज हैं अगेंस्ट गेची, अगेंस्ट ओलिवेरा, बट वो फाइट देखिए आप, यू नो जिस तरीके से वो हारे हैं और जिस तरीके से टोनी हारे हैं तो बहुत डिफरेंस है। टोनी हारे हैं बिल्कुल, टोनी ने कोई राउंड नहीं जीता है काफ़ी टाइम से, और CHANDLER डेफिनेटली के पास बहुत सारे की मोमेंट्स हैं हर फाइट के अंदर। दोस्तों anyway great news, great fight. I hope की फाइट बुक हो चुकी है, लोग लोग कह रही फाइट बुक हो चुकी है। एंड दोस्तों ये जो कार्ड है बहुत अच्छा होता जा रहा है, गेची वर्सेस ओलिवेरा, उसी कार्ड पे ये फाइट अमेजिंग। एनीवे दोस्तों ये था मेरा वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, टेक केयर।